हलो दोस्तों welcome back to another new friends video दोस्तों आज मैं आपको सैड़फेक्स part-timer cyclist के बारे में बताने बोलूँ किया दोस्तों यह इस वीडियो के demand काफी टाइम से हो रहाता तो यह दिया आप सैड़फेक्स cycle से जोइन करने चाता है तो आपको our order कितना मिलेगा रेगुलर कितने अपको मिल सकते है रेगुलर कितने अरुनिंक कर सकते हैं पेञेंट करेंगे इस में ज्यूंस के लिए कितना फीस लगता है कैसे इसमें अप्लाई करना तो A to Z इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप लोगों में देने वालों और दोस्तों बता दो इस वीडियो मैंने सैटफेक्ट साइकलिस्ट एक डिलिवरी बॉय का इंट्रुवी लिया और इनी सारे सवालों के जवाब में डाड़ेक उनसे पूछा है तो उस्तों वीडियो को दोस्तों मेरे साथ भी मौजूद है सैटफेक्स के डिलिवरी बॉय चलिए उनसे वी साड़े सावालों के जवाब पूछते हैं जो पेसिकली आप जानना चाहते है तो यह सबसे पहले बताईए कि आप कितने टाइम से सैटफेक्स में काम कर रहे हैं लगबग जो एक मैना ह यहां पार टाइम का टाइमिग है एक तोने पांच घंडा साथ से बारा बज़े तख लेकिन वो कमबसर ही नहीं है जो पाझ भंडा कर ना सके जो आपका बरजी आप चाहे तो तीन घंड आप चाहे तो चार घंड आप काम कींट है उसमें कोई प्रॉब्म नहीं अच्छे ह के पहले भी लॉग-In कर सकते हैं? टाइम के पहले पढ़ीव मिनिट ज़स कर सकते हैं? मंलब कोई 4-5 बजे साम को अगर लॉग-In करना चाहे हैं तो? नहीं, कवी भी यह उसकते हैं 15-15 बइफो 15 मिनिट लॉग-In और विख लॉट्स तो रेगुलर आपको कितना उडर मिल जाते हैं। लगबगँ पार्ट से छे उडर every day average मिल के लियंगे हैं… तो आपको पार्ण ऑडर कितना मिलता हैं। पॉरीर में 25 रुपया मिलते हैं…. लेकिंड कुछ-कुछ दिन है जिसमें से 30 रुपया भी मिलते हैं…. जो सुपर सटर्ट दे है, सुपर संडे है, कोई IPL चल रहा है और कोई फेस्टिवल डे है, इस दे में 25 रुपिया के बादल में 30 रुपिया भी मिल सकते हैं. मतलब रेगुलर आपका 25 रुपिया पर ओडर है? रेगुलर 25 रुपिया पर ओडर गरनेट है. कोई फेस्टिवल रहा है या तब 5 रुपिया रहा है? कोई फेस्टिवल है, कोई IPL चल रहा है, Saturday है, Sunday है, उसमें 30 रुपिया भी मिल सकते हैं. तो आपको कितना लॉंग डिस्टेंस का ओडर मिलता है? लॉंग डिस्टेंस का ओडर मतलब 4 किलमेटर, सारे 3 से 4 किलमेटर मैक्सिमम डिस्टेंस. तो आपको डेली का टार्गेट अन इंसेटिव कितना है या पर? पर डेली का टार्गेट या टार्गेट नहीं है, वो और जब मिलेगा, कुछ दिन 5 और 6 और टार्गेट कोही नहीं है. 220 के ओपर जाएगा, part day earning 220 के ओपर जाने से 50 रुपिया और 250 के ओपर जाने से 100 रुपिया भी इंसाइटिंग मिल जाएगा तो रेगुलर आपका कितना आर्णिंग हो जाता है पिड़ पे? रेगुलर आर्णिंग 500 रुपिया से 180 रुपिया पार्ट ताइम से अपने जाने से 1 रुपिया पे? आपने जॉइनिंग के टाइम में कितना जॉइनिंग फीज दिया था। इसमें से कोई भी जॉइनिंग फीज एक्चुएली है नहीं। इसमें से पांसो रुपिया फास्ट ओडर डिलिवरी करने के बाद दिराक्त होता as a on-boarding charges। उसके बाद after completion of 50th order another 500 rupees भी दिराक्त होता है that is also on-boarding charges। 1000 rupees हो गिया उसके बाद if you got the t-shirt that is for rupees 300 that is not mandatory, if you got a raincoat that is rupees 300 that is also not mandatory, if you got a raincoat that is 500 that is also not mandatory. This is the chart is. So at an average, मतलब कितना फिर भी देना परेगा अगर फिर भी जॉइनिंग फिर सिकुरियर दिपोजित मनी भी जोगा? Security deposit कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, 1000 rupees, 1000 rupees, हम लोग से पीशाट लिया, उसमें से 300 rupees extra हम लोग दिया, हम लोग भी ब्रेन कोट नहीं लिया, हम लोग भी delivery bag नहीं लिया, अच्छा आप इतना टाइम से काम कर रहे है, तो क्या आपको क्या लगता है कि यह साइड़फेक्स, जोमाटो या साइकिल का जो cyclist delivery boy है, क्या उससे अच्छा ही है कि खराब ही है? नहीं, वो पैरलली है, साइड़फेक्स को जोमाटो और सुईगी साइकिल boy जो है, वो फेसिलिटी एडवनटेज जो है पैरलली है, जितना जोमाटो सुईगी मैं कर से अगलें कर सकते है, प्रवाइब अपने काफी अच्छा इंफॉर्मेशन दिया हमारे दर्शकों जो इस वीडियो को देख रहूंगे यहां तक उनको काफी अच्छा इंफॉर्मेशन मिला हुआ तो थैंक यू सो मच तो सुना अप लोगो ने के डिलिवरी बोई ने क्या का अब मैं एक दो प्रविक्ली पेमेंट आता है जैसे जुमाय टो एंसुरी अच्छी तक पेमेंट आयाता है बहुत लोग मुझे पोलते थे हमेंसा कि इसमें पेमेंट अच्छी ताह से नहीं मिलता है बाई मैंने भी सारे डिलिवरी बोई से पूछे जो काफी लंबे समय तक इसमें फूद अच्छी से लेके 30 रुपया तक मिलता है तो उस हिसाब से अब रेगूलर 150 रुपय से लेके 180 रुपय तक इसली अर्णिंग हो जाता है यानि कि मैंने कि साइच 4,000 से लेके 5,000 तक अर्णिंग हो जागा यदि आपके एरिया में ओडर का ग्रोफ काफी अच्छ है तो आप 6 यानिंग कर तो इसमें जो टार्गेड इंसेंटिव येदि आप आर्णिंग कर लेते तो आपको 60 रुपय का इंसेटिव अलग से मिलेगा और यह आप लोगों बता देता हूं कि इसमें जोईनिंग किस किया या जैसे डिले बोड़ ने कहाँ है ये इसमें सिभ आपको onboarding fees देना है यदि आपको T-shirt लेना है तो उसके लिए अलग से आपको पैसा देना होगा यदि आपको बैग लेना है तो उसके लिए भी आपको अलग से पैसा देना होगा अधर्वाइस कोई mandatory नहीं है ऐसा है जैसे कि डिलीवड बोई ने कहा आपको टोटल 1000 रुपीस तर देना पड़ेगा पहला order पर 500 पर डिटक्शन होगा उसको पचास हुए order जैसे आप कंप्रेट होंगे उसको फिर 500 पर डिदक्शन होगा दोस्ते इस फें जॉयन करने के लिए आपको सैटफेक्स पार्टनर एप्लिकेशन प्लेयस फीस्ट्टे वहां पर आपको यहां पर चाला करना है को पहला सब्सक्री में जैसे के डिलीवड़ बोई ने कहा कि यह ज्या जासा ही है अलग नहीं यह उलग है आप जो मेंने जि अगर आपको जो मैं वेकंसी नहीं मिलते हैं अप्लाई नहीं कर पा रहे हुआ पर जोइनिंग नहीं हो पारा आपका तो आप सैड़ फैक्स में जॉइन कर सकते हैं दोनों ही सेम हैं फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही इंफॉर्मिशन रहा है मिलते हैं बहुते हैं नेट्स वार फ्रेश वीडियो साथ तब तक लिए हैं चाहिन